तो मोधी सरकार ना चार वर्ष पूर्ण थता बसपा सुप्रीमों माया वतिये बाजब सरकार पर प्राहारों करिया मोधी सरकार पर माया वतिये प्राहार करता कहुँ कि सरकारे विपक्षनी पार्टियोंने हरावा माते सरकारी मशिनोंनों दूर उप्योग करियो शे मोधी सरकार द्वारा चार वर्ष पूर्ण थवानी उजोमणी करवा मावी रहीशे तेना पर मायावतिये कहुँ कि केंद्र सरकार उजोमणी करीने करोण रुप्यानों बगाल करी रहीशे अने उप्योग सरकार लोकों नी सहाई करवा मां करवो जोए और उप्यान उप्योग लोकों नी सहाई माड़े थवो जोए त्यार बाद तेम ने कहुँ कि मोधी सरकारे मातर थोड़ा उद्योग पतियों ने सहाई आपी अने गरीबों ने लूटिया शे वाजनादिल से पाण पसपास सुप्रीमोय प्रदान मंत्री पर प्राहार करवारू ना छोड़ू कि सरकार की गलब आर्थिक नितिया और गलब कारेशाली ही पूरे तोर से जिम्मेबार है इसके साथ ही इनों ने अपनी विपक्षी पाठियों को कमजोर करने के लिए सरकारी मशिन्रे का भी दूर्पयोग इतिहासिक तोर पर खूब किया है सरकार के चार बर्स पूरे होने पर जस्न मनाने का और उस जस्न पर करोड़ों करोड़ों अर्बों रुपे खर्च करने का कोई भी अधिकार नहीं बनता है जबकि सरकार को उस धन को वास्तव में जनहित वे जनकल्यान के कार्यों परी खर्च करना चाहिए अपने कुझी वादी वे ताना शाई निर्णों के माधियम से अपने पिछले चार वर्सों के कारेकाल में यहां की गरीब वे मेहनत कर जनता को खूब छला भी है धोका भी दिया है उन्हें जबकि वास्तम में यह सरकार केवल यहां उठी भर बड़े-बड़े पूजी पतियों वे धन्ना सेटों के आगे ही मस्तक वे दंड बत रही है बीजेपी के राज का मतलब जंगल राज बन गया है और अब यहां बीजेपी एंड कंपनी वे आरेसस वालों के लिए सविधान वे कानून का अनुपालन करने का कोई मायने नहीं रहे